मित्रो नमस्कार आप देख रहे हैं धमदिश्ट पत्रका का यूटूब चैनल दस्तक मीडिया मैं बिनोश शुक्ल आपको सुना रहा हूं बाबा नीम करूरी की अद्बुत कत्हें अद्बुत कत्हों की स्रंकला में मैं आज आपको इलहवाद लिये चलता हूं और इलहवाद में संगम तक पर गंगायमना सस्वती और जो लोग वहाँ पर गए हैं उन्हाने वहाँ पर लेटे हुए हनुमान जी के दर्सन जरूर किये होंगे यहाँ पर संगम है बहाँ पर किला है जब आप आएंगे तो बहाँ पर हनुमान जी लेटे हुए लेटे की मुद्रा में हैं तो उनकी दर्सन करने का सौभा की जिनको प्राप्त हुआ है उनके लिए तो ऐसा लगेगा कि वह भही खड़े होंकि कथा सुन रहे हैं और यदि आप अभी तक दर्सन करने नहीं पहुँचे हैं तो जरूर जाइएगा और लेटे हुए हनुमान जी के दर्सन कीज़ेगा एक बर्स में गंगा मा जरूर आती है उनके पास उनकी धार उनसे थोड़ी दूरी पर रहती है लेकिन बर्स में वो एक बार जरूर आती है पूरे मंदिर में जल आता है गंगा जल और उनको नहला के वो चली जाते हैं यह एक ऐसी बात है जो पूरी तरह से सत्य है गंगा मा एक बार उस मंदिर में आती है पूरी तरह से जल आता है और फिर चलाता है एक बर से ऐसा हुआ कि बार की सिदी बनी हुई थी और जलमग्न विवस्ता उदर हो गई थी अब वो इस्नान वाली प्रिक्रिया नहीं उससे हटके हो गया आई है मंदिर भागे पुजारियों ने भागे लोगों ने सोचा कि मंदिर ध्वस्त हो जाएगा मंदिर बचेगा नहीं बहुत विकट इस्तिती थी ततकालीन रच्छा मंत्री डाक्टर काटजू बहाँ आए उनसे लोगों ने गोहार की उन्होंने वहागा निच्छन किया इस मंदिर को बचा लिजिए लेटे हुए हनुमान जी को बचा लिजिए काटजू ने कहा कि किस व्यक्ति की किस मानब की ये आउकाद है जो हनुमान जी को बचाए हनुमान जी तो खुद रच्छक है हनुमान जी को कोई मानब नहीं बचा सकता वो स्वेम से सकते हैं वो चाहेंगे तभी ये मंदिर पूरी तरह सुरचित रहेगा बहुत दिनों से वो जल्मंग रह रहा था मंदिर पूरा चेत रही बाड़ी करस था लेकिन एक बात है हनुमान जी के स्वेम अवतार बाबा नीम करूरी है और नीम करूरी महराज अगर जाएंगे तो ये जल इस तर यहां सी उतर जाएगा वो याद कर रहे थे भक्तों से बाची चल लएए थी और आप जानते हैं कि भक्तों की जब पुकार होती है तो भगवान दोड़े चले आते हैं भगवान नीम करूरी बाबा आ रहे हैं उनकी एक जीब थी जीब पे बैठे बहां कुछी मिन्टें गुजरी होगी और वो भवाब पर आए तब ही लोग कहने लगे अले बाबा जी आगे बाबा जी आगे नीम करूरी बाबा आगे माराजी भाब पहुंचते हैं माराजी से सभी लोग भगत वहां कहने लगते हैं कि माराजी मंदिर खत्रे में है और मंदिर को किसी तरह बचा लीजिए हनुमान जी के मंदिर को बचा लीजिए माराजी कहते हैं कि हनुमान जी को तो किवल हनुमान जी बचा सकते हैं हम भईया कुछ नहीं कर सकते हैं हम क्या कर सकते हैं हनुमान जी खुदी बचाएंगे उनको और ये कहते हुए जीब से उतरते हैं जल लेते हैं थोड़ा आतेली में उसका आचमन कर लेते हैं आचमन करने के बाद कहते हैं सब ठीक होगा बैठे गाड़ी में और चले गए आचर ये जनक बात ये रही कि उसी रात से उस इस्थान का जल इस तर घटने लगा और दो रात से गुजरी मंदिर अपने जगे आ गया हनुमान जी अपने बिलकुल बैसे ही विए मंदिर को कोई च्थ नहीं तो आप ये समझ लीजिए कि हम आप सब से लेकर जन सामान से लेकर जो बी आई पी दीरगा में आते हैं रच्छा मंत्री पधान मंत्री राष्ट पती ये सब जान गए थे कि ये हनुमान जी के अवतार है वित्रो जब कोई चमतकारों की स्रंखला प्रश्णिकत करता है तो एक दर्द उभरता है मैं केवल बिनमर निवेदन उनसे ये कर रहा जाहूंगा कि जो कथाएं आपके बीच में आ रही हैं उनको आप स्वेम जाचे पर्खें और कथाँ की जो सत्ता है वो प्रमानिक है क्योंकि आचमन किया और जल उतर गया तो निश्यत रुप से माल लेजिए कि जो स्वेम कह रहे थे कहनुमान जी हनुमान जी ही समाल पाएंगे काड़ जो भी कह रहे थे हनुमान जी ही उसको दूर कर सकते हैं उन्हीं बावा नीम पुरी हनुमान की अफ्तार है तो मित्रो कई कथाएं नारायन स्वामी से सम्मन देत और भी कथाओं में ऐसा स्योग मिला है एक तो फोटो भी महराद जी का ऐसा है जो बिल्कुल हाथ हनुमान जी की तरह आया एक फोटो है तो फिर ऐसी एक कथा के साथ हम आप सिर्फ पुरह मिलते हैं तब तक के लिए लाव लाव सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना बिलकुल न भूलें ताक के हमारे अपडेट वीडियो आपको मिलते रहें